Hi guys, this is Himanshu Siwal. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना next chapter, chapter tenth, gravitation. तो what is gravitation? Gravitation क्या है? ग्रेविटेशनल एक फंडामेंटल फोर्स है जो masses की वजह से एक दूसरी बॉडीज पर लगता है, यानी उन बॉडीज के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा जिनके पास मास होगा। तो gravitation is the fundamental force between the bodies having masses. Jin bodies के पास मास है उनके बीच में लगने वाला ये फंडामेंटल फोर्स है। ये एक यूनिवर्सल फोर्स है जो कि पूरे यूनिवर्स में जितनी भी बॉडीज हैं सब पर मास है, उनके ऊपर एप्लीकेबल है। ठीक, अर्थ के चारों तरफ ये जो एटमॉस्फेयर होल्ड किया हुआ है अर्थ ने, इसका कारण भी Gravitation है। अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स इन सब पूरे एटमॉस्फेयर को अपने चारों तरफ रोके हुए है। ऐसे ही पूरा यूनिवर्स जो रुका हुआ है वो ग्रेविटेशनल फोर्स के बेसिस पर स्टेबल है। और इस ग्रेविटेशनल फोर्स की खोज भी न्यूटन द्वारा की गई थी। न्यूटन, आपने कहानी सुनी होगी मे बी, मैं एक बार फिर भी आपको बता दूं, न्यूटन पेड़ के नीचे बैठे थे, उनके सिर पर आकर सेब गिरा, तो उन्होंने सोचा कि सेब नीचे ही क्यों आया, ऊपर की तरफ क्यों नहीं गया गिर के। ऐसे ही जरूरी नहीं, ये एक तो एक कहानी बनाई है, उन्होंने बहुत सारी चीज़ों में ये चीज़ ऑब्जर्व की होगी कि हाँ भी कोई भी चीज़ मैं छोड़ रहा हूँ तो वो नीचे ही जा रही है, क्यों नीचे जा रही है। Then उसके बाद उन्होंने डिस्कवरी की, तब उन्हें पता लगा कि ये एक फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स, जो अर्थ ऑब्जेक्ट्स पर लगाती है, जिसकी वजह से वो ऑब्जेक्ट्स नीचे की तरफ जाते हैं। तो ये न्यूटन के द्वारा डिस्कवर हुआ था। और उन्होंने ये भी बताया कि ये फोर्स masses पर डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा मास होगा उतना ज़्यादा फोर्स लगेगा और डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। देखिए, तो इसके ऊपर उन्होंने लॉ दिया था, universal law of gravitation, universal law of gravitation. इसे न्यूटन्स लॉ ऑफ Gravitation के नाम से भी जानते हैं। न्यूटन ने बताया कि अगर यूनिवर्स में कोई भी दो मास हैं, मान लीजिए कोई मास m1 है और ये कोई मास m2 है, तो और इनके सेंटर्स के बीच की दूरी मान लीजिए r है, तो अकॉर्डिंग टू न्यूटन जो फोर्स, जो ग्रेविटेशनल फोर्स इन ऑब्जेक्ट्स के बीच में लग रहा होगा वो फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो दोनों ऑब्जेक्ट के masses के प्रोडक्ट के है और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल इनके बीच की जो डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के। अब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मीनिंग आप सभी जानते होंगे। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब है कि masses जितने ज़्यादा होंगे, जितना बड़ा मास होगा, मास की वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी, फोर्स उतना ही ज़्यादा लगेगा। और आर, ये डिस्टेंस इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि जो ऑब्जेक्ट्स के सेंटर्स के बीच में डिस्टेंस है, देखिए ये सेंटर्स के बीच की डिस्टेंस हमेशा ली जाती है। आप एक नोट पॉइंट याद रखें, gravitational force is a central force. Gravitational force एक सेंट्रल फोर्स है। सेंट्रल फोर्स यानी कि कभी भी Gravitation फोर्स दो बॉडीज के सेंटर के बीच में ही लगेगा। तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल उनके डिस्टेंस के स्क्वायर के, यानी कि डिस्टेंस जितनी ज़्यादा होगी फोर्स की वैल्यू उतनी कम होती चली जाएगी। जितना आप आर बढ़ाएंगे एफ उतना डिक्रीज होगा। या मैं इसका उल्टा भी कह सकता हूँ कि फोर्स की आर की वैल्यू का आप जितनी कम करेंगे फोर्स उतनी हाई हो जाएगी, फोर्स उतनी ही ज़्यादा लगेगी। ठीक है, अगर आप इन दोनों इक्वेशंस को कंबाइन करते हैं तो F is directly proportional to M one M two and inversely proportional to R square. Directly proportional हटाएंगे तो एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आता है, ठीक, जिसकी वैल्यू, जिसका सिंबल कैपिटल जी है, M one M two by R square. जहां मैं कह सकता हूं where capital G is universal gravitational constant, universal gravitational constant. तो capital G universal gravitational constant है। क्लियर स्टूडेंट्स? तो ये Universal Law Of Gravitation है कि फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल masses के होगा और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल डिस्टेंस के स्क्वायर के होगा। अगर आप इसका स्टेटमेंट लिखें, आप देख लीजिएगा, मैं, अ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक डाल दूंगा जहां से आप इस चैप्टर के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो वहां आप देखिएगा, नोट्स में मैंने स्टेटमेंट पूरा लिखा हुआ है। तो Universal Law Of Gravitation का स्टेटमेंट है, it states that force between two masses is directly proportional to the product of their magnitude and inversely proportional to the square of the distance between them. Clear? Now जैसे कि अब इस फॉर्मूले से आप क्या कह सकते हैं, बहुत सारे कंक्लूजन्स मैं आपको समझाने के लिए, देखिए ये तो कोई लिमिट नहीं है कितने भी आप निकाल लें, लेकिन आपको कुछ क्लियर हो जाए पॉइंट, इसलिए मैं एक दो कंक्लूजन देता हूँ। अगर डिस्टेंस जो है ऑब्जेक्ट के बीच की डबल कर दें, if distance between objects becomes double, यानी कि ये आर को मैं डबल कर दूं, देखिए आर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल में है, अगर आप इस आर को डबल करेंगे, ठीक, तो एफ ये आर है, इस आर के प्लेस पर मान लीजिए आपने टू आर और इस आर का भी क्या था स्क्वायर, ये डिस्टेंस का क्या है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल में स्क्वायर है, अगर आप इसका स्क्वायर करेंगे देन अपॉन में फोर एक्स्ट्रा आ जाएगा, यानी फोर्स का जो फॉर्मूला मान लीजिए मैं पूरा लिख दूँ G M one M two by R square था, उसके प्लेस पर हमने आर की जगह टू आर यानी डिस्टेंस को डबल कर दिया, तो ये जो नया फॉर्मूला है इत, इतना फोर्स तो पहले ही लग रहा था ये आर स्क्वायर, now upon में फोर एक्स्ट्रा आ गया, यानी कि अगर हम डिस्टेंस को डबल करते हैं then force become one fourth of the original, यानी जितना फोर्स ओरिजिनली लग रहा था जो अब फोर्स होगा वो उसका वन फोर्थ हो जाएगा। मान लीजिए दो ऑब्जेक्ट हैं, इनके बीच में चार न्यूटन का मैं कह सकता हूँ ग्रेविटेशन फोर्स लग रहा है मान लीजिए, तो अगर आप डिस्टेंस डबल कर देंगे, इन इन ऑब्जेक्ट्स को जितनी दूरी पर रखे थे उससे दुगनी दूरी पर रख देंगे, तो अब इनके बीच का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो वन बाय फोर्थ यानी कि सिर्फ एक न्यूटन रह जाएगा। तो डिस्टेंस बढ़ाने पर ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू क्या होती है, कम होती है, और कम भी कितनी, अगर डबल की है तो वन फोर्थ ये होगी। अगर मैं इसको ट्रिपल करता, तीन गुनी डिस्टेंस कर देता, तो अपॉन में थ्री का स्क्वायर नाइन आता, यानी कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू है वो वन बाय नाइन बचती। नाउ अगर मैं अब if distance between the objects becomes half, अगर डिस्टेंस को हम हाफ कर दें, इस आर के प्लेस पर मैं क्या पुट कर दूं, आर बाय टू रख दूं, तो जब इस आर के प्लेस पर मैं आर बाय टू पुट करूंगा तो आप ध्यान दें कि जो अपॉन वाले टू का स्क्वायर है यानी वो आर स्क्वायर बाय फोर हो जाएगा और फोर यहाँ आएगा, यानी कि अगर हम डिस्टेंस हाफ कर दें then the force become four times, तो फोर्स चार गुना हो जाएगा। यानी कि अगर अभी चार न्यूटन की फोर्स लग रही है, मैं इनके बीच की डिस्टेंस जितनी है उसकी आधी कर दूं, तो जो नया फोर्स लगेगा वो कितना होगा, चार गुना, यानी फोर न्यूटन ओरिजिनली थी, नाउ सिक्सटीन न्यूटन का फोर्स वहाँ ऑब्जेक्ट्स के बीच में लग रहा होगा। तो इस बात को आप याद रखें कि डिस्टेंस बढ़ाने पर फोर्स घट रही है, और घट भी क्या रही है, उसका फैक्टर का स्क्वायर हो रहा है उतने टाइम्स, और डिस्टेंस घटाने पर फोर्स बढ़ रही है, उसमें भी सेम कंडीशन, अगर आपने आधी करी है तो फोर्स चार गुनी हो जाएगी। क्लियर स्टूडेंट्स? चलिए अब मैं बात करता हूँ थोड़ी सी इस यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट टॉपिक पर। What is universal gravitational constant? Universal gravitational constant क्या है? ये फोर्स का फॉर्मूला जो हमें याद रखना है, पूरे चैप्टर में यही फॉर्मूला यूज होगा। और न्यूटन ने इसी अपने Gravitation के टॉपिक के बेसिस पर बहुत सारी चीज़ों का एक्सप्लेन किया हुआ है, जैसे कि केपलर्स के लॉ हैं, प्लेनेटरी मोशन के लॉ के बारे में उन्होंने कुछ बताया है, और जो टाइड्स समुद्र में आती हैं उसका रीज़न भी उन्होंने Gravitation के बेसिस पर एक्सप्लेन किया है कि मून का Gravitation फोर्स उन्हें खींचता है तो हाई टाइड बनती है, और जब मून थोड़ा सा दूर होगा वो Gravitation फोर्स कम होगा तो लो टाइड बनेगी। ठीक, चलिए देखते हैं यूनिवर्सल Gravitation कांस्टेंट क्या है। तो अगर मैं जी की बात करूं, पहले मैं इसकी यूनिट की बात करता हूं, यूनिट ऑफ कैपिटल जी यानी यूनिवर्सल Gravitation कांस्टेंट की यूनिट क्या है। तो जी का अगर हम फॉर्मूला निकालें तो F R square by M one M two, ये फॉर्मूला है। यहाँ से यूनिट क्या बनेगी, यूनिट बनेगी न्यूटन फोर्स की। आर है डिस्टेंस, एसआई यूनिट क्या होगी उसकी, मीटर, मीटर का स्क्वायर, और मास है केजी, केजी का एसआई यूनिट मतलब मास की एसआई यूनिट क्या होगी, केजी। तो दो बार मास है तो केजी का स्क्वायर, यानी कि मैं कह सकता हूँ newton metre square KG minus two, ये यूनिट है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की, newton metre square KG minus two. Now अगर मैं बात करता हूँ इसकी वैल्यू की, वैल्यू और एक डेफिनेशन कि यूनिवर्सल Gravitation कांस्टेंट है क्या, अगर आपसे कोई ये पूछता है तो आप उसकी डेफिनेशन क्या देंगे। तो कैपिटल जी की जो डेफिनेशन है उसके लिए आप ऐसा कीजिए, मास लेट कर लें कि भी दो ऑब्जेक्ट हैं जिनके मास वन वन के जी हैं, यानी एक एक किलो के दो ऑब्जेक्ट में ले लूँ और उनको एक मीटर की डिस्टेंस पर रख दूँ। तो यहाँ अगर हम तीनों चीज़ वन पुट कर देंगे then F equals to G, यानी कि यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट उन masses के बीच का फोर्स है जिन मास की वैल्यू वन के जी हो और डिस्टेंस का डिस्टेंस कितना वन मीटर हो। यानी कि इसकी डेफिनेशन आप इसी के बेसिस पर बना सकते हैं, universal gravitational constant is numerically equal to the force exerted between two object of masses one K G and placed at a distance of one metre. अगर एक मीटर के डिस्टेंस पर दो एक एक के जी के मास रखे हों तो उनके बीच में जो फोर्स लग रही होगी वो फोर्स न्यूमेरिकली इक्वल किसकी होगी, Gravitation कांस्टेंट की। और बाय एक्सपेरिमेंट हमने इसकी वैल्यू निकाली, भाई हम ऐसा कर सकते हैं दो मास लें एक एक के जी के और उनके बीच की डिस्टेंस एक मीटर रखें और कैलकुलेट करें कितना फोर्स लग रहा है, तो उसकी value six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन, और यूनिट हम निकाल चुके हैं newton metre square K G minus two, newton metre square K G minus two. तो ये यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की हमारे पास वैल्यू आ गई। ये वैल्यू आप याद रखेंगे, ये वैल्यू पूरे यूनिवर्स में कहीं भी चेंज नहीं होगी, यानी कि आप अर्थ और मार्स के बीच में अगर Gravitation फोर्स निकालें या अर्थ और सन के बीच में Gravitation फोर्स निकालें तो ये वैल्यू क्या रहेगी, सेम रहेगी। ठीक, चलिए अगर आप देखना चाहते हैं कि एक अर्थ, अगर ये पूरी अर्थ है और यहाँ कोई ऑब्जेक्ट है, छोटा सा, इसका मास m है, अर्थ का मास कैपिटल M है, कि अर्थ किसी ऑब्जेक्ट पर कितना फोर्स लगाती है, तो उसके लिए आपको radius of earth R E में मान लूँ, M E mass of earth, तो जो Gravitation फोर्स है अर्थ का वो कितना होगा, capital G M E M by R E का स्क्वायर। आर ई की वैल्यू एग्जैक्ट तो नहीं, पर अप्रोक्सीमेटली आप यूज़ करते हैं चौंसठ सौ किलोमीटर, ठीक, और मास ऑफ अर्थ लगभग सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर के जी। तो ये वैल्यूज़ आपको अगर कहीं क्वेश्चन में देगा तो गिवन मिलती है, बाकी जनरली आप याद रख सकते हैं कैपिटल जी की वैल्यू ही फिक्स है, तो आप यहाँ से मास किसी ऑब्जेक्ट पर निकाल सकते हैं। अगर एक कुछ के जी का वो ऑब्जेक्ट है तो उसका मास रख दें, अर्थ का मास रख दें, कैपिटल जी आर ई की वैल्यू रख दें, तो हमें पता चल जाएगा कि अर्थ ने किसी ऑब्जेक्ट पर कितना फोर्स लगाया। अब न्यूटन्स थर्ड लॉ कुछ बच्चों के याद होगा और मे बी किसी को यहाँ डाउट भी आ सकता है कि सर न्यूटन्स थर्ड लॉ में हमने बताया कि एक ऑब्जेक्ट अगर दूसरे ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाती है तो उत, उतना ही रिएक्शन फोर्स दूसरा ऑब्जेक्ट पहले पर भी लगाएगा। तो सेम वो कंडीशन यहाँ भी अप्लाई होनी चाहिए कि अगर अर्थ ने इस ऑब्जेक्ट पर, मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट या कोई वो सेब न्यूटन वाला हम ले लें कि ये ऊपर से गिरा, तो अर्थ ने अगर इस पर फोर्स लगाई तो इस सेब ने भी तो अर्थ पर फोर्स लगाई होगी। हाँ, न्यूटन्स थर्ड लॉ यहाँ वैलिड है, ये सेब भी अर्थ पर फोर्स लगा रहा है, वो भी उतनी ही फोर्स लगा रहा है जितनी अर्थ ने उस सेब पर लगाई। कंफ्यूजन बच्चों को बहुत ज़्यादा यहाँ रहता है कि फिर अर्थ जो है सेब की तरफ क्यों नहीं आ रहा, सेब ही क्यों अर्थ की तरफ जा रहा है। देखिए दोनों की फोर्स तो इक्वल होगी, जो एप्पल ने फोर्स लगाई और जो अर्थ ने फोर्स लगाई, वो दोनों फोर्सेस तो इक्वल होंगी, बट फोर्स इक्वल है, इसका मास, मास ऑफ एप्पल और मास ऑफ अर्थ, ये मास बहुत ज़्यादा है, ये मास बहुत कम है। अब मास का डिफरेंस आ गया, फोर्स सेम है, तो जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगी, यहाँ एक्सेलरेशन बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होगी और यहाँ एक्सेलरेशन बहुत कम प्रोड्यूस होगी। और बहुत कम भी अगर आप न्यूमेरिकली कैलकुलेट करके देखें तो ये इतनी कम है कि मैं इसको ना बराबर यानी कि नेग्लिजिबल कह सकता हूँ कि अर्थ सन की अर्थ अर्थ एप्पल की तरफ जो जा रहा है वो बिल्कुल ना बराबर एक्सेलरेशन से जा रहा है, यानी कि मैं कह सकता हूँ लगभग मूव ही नहीं कर रहा। तो फोर्स तो लगी, लेकिन अर्थ का मास बहुत ज़्यादा होने की वजह से वो एप्पल अर्थ को अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं कर पाता। But according to Newton's third law force एक दूसरे पर इक्वल अपोजिट हर ऑब्जेक्ट लगा रहा है। क्लियर? और अगर दो लगभग सेम masses की हम बात करें, ठीक, मान लीजिए मैं खड़ा हूँ और यहाँ कोई कुर्सी रखी हुई है, हम दोनों पर फोर्स लग रहा है, तो वो फोर्स इक्वल अपोजिट है, लगभग सेम है, मास में भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो वो कैंसिल आउट हो जाता है उसका इफेक्ट। और साथ ही साथ कैपिटल जी की वैल्यू इतनी कम है टेन की पावर माइनस इलेवन के हम अपने आपस में एक दूसरे के बीच का फोर्स कैलकुलेट करें तो वो फोर्स बहुत कम होगा, इसलिए जनरली किसी दो masses के बीच में हमें फोर्स महसूस नहीं होता। कब महसूस होता है? जब एक मास बहुत बड़ा हो, बहुत बड़ा, जैसे कि अर्थ और कोई ऑब्जेक्ट है या सन कोई ऑब्जेक्ट है, तो वहाँ ये फोर्स महसूस होगा, वरना जनरली ये आपको देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, तो आप इसकी यूनिट याद रखें, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू याद रखें। आपसे डेफिनेशन पूछता है तो आप बता सकते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट, दो ऑब्जेक्ट जिनका मास वन वन के जी है और उनके बीच की डिस्टेंस वन मीटर है, तो उनके बीच में जो फोर्स लग रहा है वो न्यूमेरिकली ग्रेविटेशनल कांस्टेंट के बराबर होगा। ठीक, तो आप इसकी डेफिनेशन याद रख सकते हैं। चलिए अब कुछ क्वेश्चंस मैं इसके ऊपर आपको करा देता हूँ। यह आपके सामने क्वेश्चन, इस क्वेश्चन के अंदर दिया है calculate the force of gravitation due to earth on a ball of one K G mass lying on the ground. Earth के ऊपर कोई बॉल रखी हुई है, अर्थ है जिसका मास हमें यहाँ दिया है सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर के जी, और यहाँ कोई बॉल रखी हुई है जिसका मास वन के जी, और इनके बीच की डिस्टेंस रेडियस ऑफ अर्थ ये भी हमें गिवन है six point four into ten की पावर थ्री किलोमीटर, और कैपिटल जी की वैल्यू दी है। हमसे पूछा है फोर्स निकालिए कितना लग रहा होगा इस टाइम बॉल पर। तो according to universal law of gravitation, universal law of gravitation का मैं यूज़ करता हूँ तो मुझे पता है फोर्स का जो फॉर्मूला है वो बराबर होगा जी इंटू दोनों masses की प्रोडक्ट और डिस्टेंस के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। ठीक है, कैपिटल जी की वैल्यू हमें पता है सिक्स और क्वेश्चन के अंदर दी भी है six point seven into ten की power minus eleven. Small M one K G है, मास ऑफ अर्थ दिया है सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर के जी। देखिए जो रेडियस ऑफ अर्थ है ये ऐसा यूनिट में नहीं दी, मीटर में, और ये वैल्यू यहाँ यूनिट जो है मीटर में दी है, तो मैं कह सकता हूँ कि हाँ आप इसे मीटर में बदल लें, और किलोमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए वन थाउजेंड से इंटू करेंगे तो टेन की पावर थ्री वहाँ ऑलरेडी है, और अगर वन थाउजेंड से इंटू कर देंगे तो टेन की पावर थ्री और आ जाएगा, तो ये वैल्यू होगी सिक्स पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर सिक्स अगर मैं मीटर में चेंज कर दूँ, और उसका भी स्क्वायर होना है। तो इस पूरी वैल्यू को आप कैलकुलेट कर लें, सॉल्व करके ये आपका आंसर नाइन पॉइंट एट न्यूटन आ जाएगा अप्रोक्स। ठीक है, तो स्टूडेंट इस टाइप से क्वेश्चंस यहाँ आपको मिलेंगे। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, प्रैक्टिस कीजिए अच्छे से क्वेश्चंस की। अगर कोई नया स्टूडेंट है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने डाउट्स या सजेशंस कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। Thank you.